कैसे चेक करें iPhone असली है या नकली। अगर आप सेकेंड हैंड iPhone लेना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सात ट्रिक जिसकी मदद से आप मोबाइल का पूरा जन्म कुंडली निकाल सकते हो और एक अच्छा मोबाइल ले सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उन सातों स्टेप को जानते हैं क्या-क्या आपको चेक करना है। तो सबसे पहले चेक करेंगे फ़ोन असली है या फिर नकली। तो चेक करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, सेटिंग्स ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे जनरल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अबाउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दिखेगा सीरियल नंबर, इसको कॉपी कर लेना है और आपको किसी ब्राउज़र को ओपन करना है और ब्राउज़र में सर्च करना है आपको चेक
कवरेज।
सर्च करने के बाद जो ऊपर में वेबसाइट आ रहा है आप देख सकते हैं एप्पल का ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सीरियल नंबर टाइप कर देंगे। टाइप करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कैप्चा है, तो सिंपली इस कैप्चा को यहाँ पे टाइप करना होगा। यहाँ पे टाइप करने के बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। अगर आपको कैप्चा समझ में नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू कोड, इसके ऊपर क्लिक करना है तो न्यू कैप्चा आ जाएगा। तो यहाँ पे पहले मैं कैप्चा टाइप करके सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप सबमिट करेंगे तो ये बता देगा iPhone असली है या नकली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा फ़ोन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अलेवन परचेज डेट अगस्त 2020 और सीरियल नंबर सेम आ रहा है, तो इसका मतलब Original है। अगर यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है तो समझ लेना नकली है, फेक है। आपको पता चल गया असली और नकली का पहचान कैसे कर सकते हैं। तो चलिए अब चेक करेंगे स्टेटस, यानी अगर फ़ोन चोरी का होगा तो आपको पता चल जाएगा। तो चेक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, कॉल ऐप को ओपन करना है और यहाँ पे कोड टाइप कर देना है। कोड में क्या टाइप करना है, star hash zero six hash. तो यहाँ पे आप देख सकते हो आ चुका है डिवाइस इन्फो। तो सेकेंड नंबर पे आपको देखने को मिलेगा I M I E number. तो इस नंबर को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको गूगल क्रोम को ओपन करना है एंड आपको सर्च कर लेना है इस वाले वेबसाइट को I M E I dot info. Search करने के बाद यहाँ पे आपको उस I M E I number को यहाँ पे टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कैप्चा को अच्छे से देख के वेरीफाई कर लेना है। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्लिक पे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपके मोबाइल का नाम, मोबाइल का ब्रांड क्या है वो देखने को मिलेगा। आपको यहाँ आ जाना है बेसिक चेक्स फ्री, तो सबसे ऊपर में है फ़ोन ब्लैक लिस्ट चेक सिंपल, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है चेक ब्लैक लिस्ट स्टेटस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सात आठ सेकेंड वेट करना पड़ेगा। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लैक लिस्ट स्टेटस, तो यहाँ पे क्लीन है। अगर यहाँ पे ब्लॉक्ड लिखा आए तो समझ लेना फ़ोन चोरी का है। तो आपको पता चल गया चोरी का अगर फ़ोन है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं। अब चेक करेंगे मोबाइल का Battery Health, बहुत ही ज़रूरी है चेक करना। Battery Health check करने के लिए सेटिंग्स को ओपन करेंगे। अब आपको यहाँ पे आ जाना है, बैटरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं Battery Health एंड चार्जिंग, इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आप देखेंगे अगर मैक्सिमम कैपेसिटी अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा है तो बेटर है, अगर अस्सी प्रतिशत से कम है तो समझ लो आपके लिए हानिकारक है, कभी भी आपके साथ बुरा हो सकता है, यानी आगे आपके साथ कभी भी प्रॉब्लम हो सकता है। आपको पता चल गया Battery Health कैसे चेक करते हैं। तो चलिए अब चेक करेंगे अगर फ़ोन के अंदर कुछ पार्ट चेंज किया है तो आप कैसे पता करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है, जनरल पे क्लिक करना है, अबाउट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको देखने को मिलेगा मॉडल नंबर, तो मॉडल नंबर में स्टार्टिंग में एम है, समझ लेना न्यू iphone है। अगर यहाँ पे एन होगा तो समझ लेना इसका कुछ पार्ट्स चेंज किया गया है, रिफ्लेस्ड है। अगर यहाँ पे एफ है एम के जगह पे तो समझ लेना इसका मतलब ख़राब iphone को ठीक करके नया जैसा बनाया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो एच एन है, इसका मतलब होता है कंट्री कोड, यानी एच एन जो है ना ये है इंडिया का कंट्री कोड। बाद अब आपको चेक कर लेना है स्क्रीन, आप देख सकते हैं ये है स्क्रीन। तो स्क्रीन क्या चेक करेंगे, असली है या नकली, कैसे पता कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ से नीचे की ओर करना है और यहाँ पे ब्राइटनेस पे होल्ड करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे में आपको ये वाला जो है, यहाँ पे अगर ऑप्शन नहीं आए ट्रू टोन का तो समझ लेना नकली है।
अगर आए तो असली है। चेक करेंगे स्पीकर, microphone और बटन। ये वाला जो बटन है यहाँ पे साइड में, ये सारे चीज़ों को चेक करेंगे। तो बटन चेक करने के लिए आपको क्या करना है, कोई भी गाना बजा देना और या फिर वीडियोस को ओपन कर लेना। तो ऑन ऑफ ये करके देख लिए। अब यहाँ से वॉल्यूम डाउन अप करके देख लेना, आपको पता चल जाएगा ख़राब है या फिर सही है। और ये रहा साइलेंट ऑफ ऑन का, तो ये भी ठीक है। एंड स्पीकर चेक करने के लिए आपको कोई भी गाना वगैरह बजा के आप अच्छे से चेक कर सकते हो। microphone को चेक करने के लिए किसी को कॉल करके देख लेना, आपको पता चल जाएगा ठीक है या ख़राब है। इतना कुछ चेक करने के बाद आपको सबसे मेन चीज़ चेक करना है कैमरा। कैमरा को ऑन कर लेना है और अच्छे से काम कर रहा है या फिर नहीं, आपको अच्छे से चेक कर लेना है। अगर ठीक है तो लेने के बारे में सोचना। अगर कैमरा ख़राब हो या जो मैंने आपको बताया उनमें से कुछ भी अगर ख़राब है तो आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, वरना आपको कुछ समय के बाद भारी पड़ सकता है, आप नुकसान में जाओगे। तो इतना सब कुछ चेक करने के बाद आप फिज़िकल कंडीशन भी चेक कर लेना, कहीं स्क्रैच वगैरह टूटा हुआ तो नहीं है। तो आई होप आपको पता चल गया सेकेंड हैंड iPhone लेने से पहले क्या-क्या चेक करना है। इन सारी चीज़ों को अगर आप चेक करते हो तो आप एक अच्छा फ़ोन ले सकते हो।